कभी विनायक दामोदर सावरकर ने बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही थी, मुझे न ईसाइयों से भय है और न ही मुसलमानों से, मुझे तो भय है उन हिंदुओं से जो हिंदू होते हुए भी हिंदुओं के अहित की सोचते हैं और उसी दिशा में प्रयासरत हैं। शायद उनका संकेत कहीं ना कहीं उस घटना की ओर था जहां Sanatan Dharma को सशक्त करने के लिए अपना सर्वस्व अर्पण करने वाले Swami Shraddhanand की हत्या को बड़े ही आराम से कुछ लोगों ने अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए दबा दिया था, जिनमें सर्वप्रथम थे बैरिस्टर मोहनदास करमचंद गांधी। नमस्कार, स्वागत है आपका TFI इतिहास और संस्कृति पर, और मैं अवनीश तिवारी आपको परिचित कराऊंगा Swami Shraddhanand से, जिन्होंने Sanatan Dharma के पुनरुद्धार हेतु अपना सर्वस्व अर्पण कर दिया, लेकिन उनकी असामयिक मृत्यु के बाद उनकी विरासत को नष्ट करने में कोई अधूरा प्रयास नहीं छोड़ा गया। आगे बढ़ने से पूर्व यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करें। तो अविलंब आरंभ करते हैं। सर्वप्रथम प्रश्न यही उठता है कि Swami Shraddhanand कौन थे और उन्होंने ऐसा क्या किया जिसके पीछे उनके एक ही नहीं अनेक दुश्मन उत्पन्न हुए। दरअसल Swami Shraddhanand का वास्तविक नाम मुंशी राम विज था और वो एक पुलिस अधिकारी नानक चंद विज के पुत्र थे। उनका जन्म 22 फरवरी 1856 को अविभाजित पंजाब के जालंधर जिले में हुआ था। पिता का स्थानांतरण अलग-अलग स्थानों पर होने के कारण उनकी आरंभिक शिक्षा अच्छे से नहीं हो सकी। एक बार पिता नानक चंद और पुत्र मुंशी राम एक साथ स्वामी दयानंद सरस्वती जी का प्रवचन सुनने पहुंचे। अपने कर्म को सर्वाधिक महत्व देने वाले मुंशी राम ईश्वर में उस समय तनिक भी विश्वास नहीं रखते थे, परंतु स्वामी दयानंद जी के तर्कों और आशीर्वाद ने मुंशी राम विज को आस्तिक तथा वैदिक धर्म का अनन्य भक्त बना दिया। यहीं से मुंशी राम विज के Swami Shraddhanand में परिवर्तन की नींव भी पड़ी। Swami Shraddhanand Bharat के राष्ट्रभक्त सन्यासियों में अग्रणी थे, जिन्होंने अपना जीवन स्वाधीनता, स्वराज्य, शिक्षा तथा वैदिक धर्म के प्रचार प्रसार के लिए समर्पित कर दिया था। उन्होंने स्वामी दयानंद सरस्वती के पद चिन्हों पर चलते हुए लाला हंसराज एवं लाला लाजपत राय के साथ शिक्षा व्यवस्था को बल दिया, ताकि देश में पाश्चात्य संस्कृति के दुर्गुण किसी भी स्थिति में पैर न जमाने पाए। उनके कार्यों का प्रभुत्व डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी मानते थे, जिनके अनुसार Swami Shraddhanand अछूतों के महानतम और सबसे सच्चे हितैषी थे। तो ऐसा क्या हुआ कि Swami Shraddhanand जो सबकी आंखों के तारे थे, अचानक से कुछ लोगों को खटकने लगे। दरअसल उनका शुद्धि आंदोलन काफी लोकप्रिय होने लगा था, जिसके विरोधी केवल इस्लामिस्ट ही नहीं थे, अपितु तो कुछ हिंदू भी थे, जिनमें सबसे अग्रणी थे मोहनदास करमचंद गांधी। जब Swami Shraddhanand ने मलकाना राजपूतों के एक विशाल समूह की घर वापसी कराई तो गांधी कुपित हो गए। उन्होंने अपनी पत्रिका यंग इंडिया में लिखा, Swami Shraddhanand जी भी अब अविश्वास के पात्र बन गए हैं। मैं जानता हूं कि उनके भाषण प्रायः भड़काने वाले होते हैं। जिस प्रकार अधिकांश मुसलमान सोचते हैं कि किसी ना किसी दिन हर गैर मुस्लिम इस्लाम को स्वीकार कर लेगा, दुर्भाग्यवश श्रद्धानंद भी यह मानते हैं कि प्रत्येक मुसलमान को आर्य धर्म में दीक्षित किया जा सकता है।
श्रद्धानंद जी निडर और बहादुर हैं। उन्होंने अकेले ही पवित्र गंगा तट पर एक शानदार ब्रह्मचर्य आश्रम खड़ा कर दिया है, किंतु वो जल्दबाज हैं और शीघ्र ही उत्तेजित हो जाते हैं। उन्हें आर्य समाज से ही यह विरासत में मिली है। परंतु यह कहीं ना कहीं गांधी की कुंठा को भी प्रदर्शित करता है, क्योंकि जो व्यक्ति निशंक होकर असहयोग आंदोलन में जामा मस्जिद के प्रांगण से वैदिक मंत्रोच्चार करे, वह इनके राह का रोड़ा कैसे नहीं होगा। ऐसे में जब एक कट्टरपंथी मुसलमान अब्दुल रशीद ने दिसंबर 1926 में स्वामी जी की हत्या की, तो गांधी ने न केवल उस हत्यारे को बचाया, अपितु तो उसके मृत्यु दंड सुनाए जाने पर भी उसका बचाव किया। तो ये थी Swami Shraddhanand की हत्या और उसके बाद की गई पूरे मामले की लीपापोती की कहानी, जिसके बारे में कभी आपको बहुत ज्यादा कुछ बताया ही नहीं गया।